सांज पड़ी, दिन धल गया, बागन घेरी गाए, गाए बिचारी ना मरे, बाग न भूखा जाए संत कबीर जी कहते है कि सांज हो गई, दिन धल गया, अर्थात जीवन धल गया, बुढ़ापा आ गया और बाग ने गाए को घेर लिया, अर्थात मृत्यू ने जीव को आकर घेर लिया, फिर भी वह आत्मा रूपी गाए नहीं मरी, लेकिन मृत्यू रूपी बाग भी भूखा नहीं रहा आत्मा तो अविनाशी ठहरी, वह देह छोड़ कर चलती बनी और बाग ने शरीर को खा लिया, अंततह देह और आत्मा का संबंध विच्छेद हो गया